नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। बुधवार के दिन श्री गणेश की पूजा का विशेष दिन होता है। भगवान श्री गणेश को सभी दुखों का पालनहार माना जाता है। हिंदू धर्म में प्रमुख पांच देवी देवता यानी कि सूर्य, विष्णु, शिव, शक्ति और गणपति में भगवान गणेश की पूजा सबसे पहले की जाती है, क्योंकि गणेश जी को भौतिक, दैहिक और आध्यात्मिक कामनाओं की सिद्धि के लिए सबसे पहले पूजा जाता है, इसलिए इन्हें गणाध्यक्ष और मंगल मूर्ति कहा जाता है। भगवान गणेश स्वयं रिद्धि सिद्धि के दाता और शुभ लाभ के प्रदाता हैं। वे भक्तों की बाधा, संकट, रोग, दोष तथा दरिद्रता दूर करते हैं। शास्त्रों के अनुसार माना जाता है कि श्री गणेश जी विशेष पूजा का दिन बुधवार माना गया है। आज आपको ऐसा उपाय बताएंगे जिससे आपके कर्ज से भी मुक्ति मिलेगी और घर में लक्ष्मी का धन का आगमन होगा और आपकी सभी मनोकामनाएं पूर्ण होंगी। इसके लिए आपको दो सामग्री की ज़रूरत पड़ेगी, जो कि हैं शुद्ध घी, जो कि गाय का घी होना चाहिए, शुद्ध होना चाहिए, इस बात का ध्यान रखें। और दूसरा है गुड़। गुड़ पूरा प्योर गुड़ होना चाहिए, साफ सफाई से बना हुआ गुड़ ही आप लें। और इस पूजा में आपको बुधवार के दिन इस दो चीज़ को शामिल करना है। पंचामृत में एक अमृत घी होता है, जो कि घी पुष्टिवर्धक और रोगनाशक भी कहा जाता है। भगवान गणेश को घी काफ़ी पसंद है, इसलिए आप घी का भोग ज़रूर लगाएं और मोदक का हो सके तो भोग लगाएं। घी और गुड़ का भोग आपको बुधवार की पूजा में ज़रूर लगाना है, चाहे आप शाम को पूजा करें या फिर सुबह के टाइम पूजा करें। आप भगवान श्री गणेश को एक दूर्वा जरूर अर्पित करें और पूजा के टाइम आपको भोग में घी और गुड़ का भोग जरूर लगाना है। इससे आपके कर्ज की तो मुक्ति मिलेगी ही, साथ में आपको घर में भी सुख समृद्धि भी प्राप्त होगी। अगर आपके घर में बच्चे हैं, पढ़ाई में ठीक नहीं है, तो आप उनके लिए भी यह उपाय कर सकते हैं। आप उनके हाथों से इस उपाय को करवाएं और एक दुर्बा साथ में ज़रूर चढ़ाएं। इससे आपके बच्चों की बुद्धि भी बढ़ेगी और घर में बुद्धि का संचार होगा, घर में सभी की बुद्धि तेज होगी। आप नित्य प्रतिदिन भी एक दुर्बा गणेश जी को अर्पित करने की आदत डालें। बच्चों को भी अपने एक दुर्बा जरूर चढ़वाएं। गणेश जी की कृपा सदा आप पर बनी रहेगी। आप लोग अगर हमारे चैनल पर कई उपाय देखना चाहते हैं जो कि आपके जीवन से जुड़ी समस्याओं से रिलेटेड हैं, आप उनका समाधान चाहते हैं तो हमारे चैनल पर ज़रूर आइएगा और हमारे चैनल पर उपाय देखिएगा। कई लोगों को उन उपायों से लाभ मिला है।
आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा ताकि हम जब भी कोई उपाय डालें आप तक सबसे पहले पहुँचें और आप उन उपायों को अपने जीवन में आजमाएं। चलिए दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय श्री गणेश, श्री शिवाय नमस्तभ्यम।